Hello Dosto, Maths with Arun में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Profit and Loss चैप्टर से टाइप 11 के क्वेश्चंस को। और दोस्तों इससे पहले हमने टाइप 10 तक के अलग-अलग टाइप के अलग-अलग क्वेश्चंस का वीडियो अपलोड कर दिया है। यदि आपने अभी तक नहीं देखा तो उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। और दोस्तों Profit and Loss चैप्टर से पहले हमने परसेंटेज चैप्टर के लगभग सारे टाइप वाइज के क्वेश्चंस के वीडियो अपलोड कर दिए हैं। यदि वो भी आपने अभी तक नहीं देखे तो उनके लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं। तो आइए दोस्तों हम शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन टाइप 11 का। पहला क्वेश्चन से 25 वस्तुओं का विक्रय मूल्य 20 वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करो। हमें क्या कहा है, 25 वस्तुओं का विक्रय मूल्य, यानी कि 25 वस्तुओं की बात की है तो हम यहाँ लिख लेंगे 25 का विक्रय मूल्य। विक्रय मूल्य के क्या बोलते हैं हम, Selling प्राइस, यानी कि एसपी किसके बराबर दिया है, 20 वस्तुएं, तो यहाँ हम लिख लेंगे 20 और गुणा कर देंगे। और क्रय मूल्य को क्या बोलते हैं हम, कॉस्ट प्राइस, यानी कि सीपी। हमें क्या कहा, 25 वस्तुओं का क्रय मूल्य, सॉरी 25 वस्तुओं का विक्रय मूल्य 20 वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है। तो हम यहाँ पर इसको सोलो करेंगे तो यहाँ 5 से कटेगा 25 5 बार और 5 से कटेगा 20 4 बार। तो यहाँ से हमारे पास एसपी को और बटे में इधर लेके आ जाएंगे, सीपी की वैल्यू आ जाएगी। तो एसपी बराबर हो जाएगा 4 और 4 के बटे में आ जाएगा 5, यानी कि वस्तु का क्रय मूल्य जो था वो था 5 और वस्तु का विक्रय मूल्य जो है वो कितना है 4। तो यहाँ से यहाँ का डिफरेंस देखेंगे तो कितना हो रहा है, डिफरेंस आ रहा है 1, यानी कि 1 की हानि हो रही, यानी कि उसने 5 में खरीदा था और 4 में बेचा है, तो हानि कितने की हुई, 1 की हुई। तो 1 की हानि किसके ऊपर हुई, कितने में खरीदा, 5, 5 के ऊपर हुई। क्योंकि दोस्तों हमेशा लाभ और हानि क्रय मूल्य के ऊपर निकलता है, तो इसलिए हम बटे में क्रय मूल्य की वैल्यू रखेंगे और परसेंटेज में निकालना है, इसलिए यहाँ पर हम इंटू कर देंगे 100 का और 5 से कटेगा 5 चौक 20, यानी कि 20% की हानि होती है। क्या होता है, 20% की हानि इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पहला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आइए दोस्तों इसी टाइप का हम एक क्वेश्चन और सोल्व करते हैं ताकि आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। और दोस्तों यदि आपको मेरे समझाने का तरीका अगर अच्छे तरीके से क्वेश्चन समझ में आ रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। अगला क्वेश्चन है, 9 वस्तुओं का विक्रय मूल्य 12 वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करो। हमें क्या कहा है, 9 वस्तुओं का विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य को हम क्या लिखते हैं, एसपी, यानी कि Selling प्राइस, किसके बराबर दिया, 12 वस्तुओं के, 12 गुणा कर देंगे हम वस्तुओं क्रय मूल्य, क्रय मूल्य को क्या लिखते हैं, सीपी, यानी कि कॉस्ट प्राइस। तो हम यहाँ पर 3 से सोल्व करेंगे, 3 से कटेगा 9 3 बार और 3 से कटेगा 12 4 बार। तो यहाँ पर हमारे पास एसपी सेलिंग प्राइस और बटे में आ जाएगा कॉस्ट प्राइस, क्योंकि इसको इसके बटे में लेके आ जाएंगे और बराबर कर देंगे हम, इसके बराबर हो जाएगा चार और इसके इंटू में जो था वो आ जाएगा बटे में तीन, यानी कि सेलिंग प्राइस हमारा कितना है, सॉरी कॉस्ट प्राइस हमारा कितना है तीन और सेलिंग प्राइस कितना है हमारा, सेलिंग प्राइस है हमारा चार, यानी कि तीन में खरीदा और चार में बेचा है, ये हमारा रेशियो में आया है। लेकिन हम यहाँ पर देखते हैं इनका डिफरेंस कितने आ रहा है, इनका डिफरेंस आ रहा है एक का, एक का डिफरेंस किसके ऊपर आएगा, एक का डिफरेंस आएगा हमारा तीन के ऊपर, क्योंकि हमेशा दोस्तों लाभ और हानि जो है ना क्रय मूल्य पर निकलता है, और क्रय मूल्य क्या है, क्रय मूल्य आया हमारा तीन, तो बटे में लिख लेंगे हम तीन, और परसेंटेज में पूछा है हमसे इसलिए हम इंटू कर देंगे सौ का। तो इसको हम सोल्व करते हैं तो ये आता है तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत इस क्वेश्चन का आंसर होगा। और क्या होगा, लाभ होगा। यहाँ पर हमें लाभ लिखना जरूरी है क्योंकि लाभ होने की बात की है। अगर यहाँ पर लाभ की बात करता तो हम कुछ भी नहीं लिखते तो चल जाता, लेकिन लाभ या हानि की बात की ना, इसलिए यहाँ पर हमें लाभ लिखना जरूरी है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा तैंतीस से एक बटा तीन परसेंट का लाभ होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे समझाए हुए Type ग्यारह के क्वेश्चंस अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। और दोस्तों यदि आपको मेरे समझाने का तरीका अच्छी तरीके से समझ में आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। और दोस्तों आपको एक क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए दिया जाता है ताकि मैं समझ सकूं कि मेरा समझाने का तरीका आपको अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो प्लीज़ दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दीजिए। और दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।